Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot रीडिंग का टॉपिक है their late night thoughts about you. तो ये एक 18 प्लस रीडिंग है, अगर आप 18 प्लस नहीं हैं तो आप इस वीडियो को ना देखें। एक चीज़ मैं आपको और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी कि मैंने जो है एक सेकंड channel स्टार्ट किया है, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो उसका डिस्क्रिप्शन में जो है एक लिंक होगा, आप जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. आप ट्रिपल वन से चूज़ कर सकते हो या फिर अपने ज़ोडिएक साइन से चूज़ कर सकते हो। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप ट्रिपल टू को चूज़ कर सकते हो या फिर जो है अपने ज़ोडिएक साइन से चूज़ कर सकते हो। नंबर वन, अगर आपने ट्रिपल वन को चूज़ किया है या फिर ज़ोडिएक साइन आपका इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं किस तरीके के late night thoughts हैं आपके पर्सन के। आ रहा है हमारे पास king of wands, Aries Leo Sagittarius है, क्राउन चक्रा है यहाँ पर। नेक्स्ट आ रहा है सेवन ऑफ सॉर्ड्स, तो यहाँ पर थोड़ी सी जो सिचुएशन है वो डामाडोल है। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स, तो दो सिचुएशंस में आप स्टक हो या ये पर्सन स्टक है, देखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ वॉन्ड्स, परसीवरेंस का कार्ड आया है। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ सॉर्ड्स। ओके, तो यहाँ पर ज़्यादातर एनर्जी मुझे इसी तरीके की लग रही है कि किसी पर्सन से आपका ब्रेकअप हुआ है, जो पर्सन आपके बारे में लगातार सोच रहा है ऑब्सेसिवली, और हीलिंग हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ पे पहला कार्ड ही किंग ऑफ वॉन्ड्स आ रहा है, तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखने में होते होंगे, लेकिन इन्होंने एक जेंटलमैन की तरीके से नहीं बिहेव किया है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, आप अपने जेंडर से रेजोनेट कीजिएगा। लेकिन यहाँ पर झूठ बोला गया है, कोई ना कोई चीज़ छुपाई गई है, कोई ना कोई हिडन एजेंडा रखा गया कि जैसे मून यहाँ पे दिख रहा है तो मून जो है एक हिडन चीज़ को दिखाता है, तो उस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है कि इस पर्सन ने आपसे कुछ छुपाया है, कुछ क्या काफ़ी कुछ छुपाया है, जिसकी वजह से आप दोनों का रिलेशनशिप ब्रेकअप में तब्दील हुआ होगा और काफ़ी कुछ पेनफुल कंडीशन रही होगी। अब ये पर्सन जो है वो आपको रीच आउट करना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं। टू ऑफ वॉन्ड्स वाली एनर्जी है, इस चीज़ को चूज़ करूँ, इस चीज़ को चूज़ करूँ। दिमाग कहता है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन दिल कहता है कि मैंने ही गलत किया है, मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए, मुझे इस पर्सन की लाइफ में जो है आना है, क्योंकि उस पर्सन ने मेरा कभी भी बुरा नहीं चाहा, तो मैं उसके लिए कैसे बुरा चाह सकता हूँ। तो ये एक जैसे लड़ाई होती है कि एक जो पॉजिटिव एनर्जी होती है और नेगेटिव एनर्जी की जो लड़ाई रहती है, हमेशा से ही चलती आ रही है, वो चीज़ मन भी ऐसा कहता है। तो इस पर्सन के बारे में आप जानते होगे, आप अपनी सिचुएशन बहुत अच्छी तरीके से जानते हो। तो ये पर्सन जो है वो इस चीज़ को सोच रहा है कि आपको रीच आउट कैसे करे, आपसे कम्युनिकेशन कैसे करे। नेक्स्ट आ रहा है नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी जो है वो इस चीज़ को दिखाती है कि आप दोनों ही काफ़ी पेनफुल कंडीशन से गुजरे हो। उस ल, उस पर्सन को ऐसा लगा होगा कि वो जो है इफ़ेक्ट नहीं होगा, उसके इमोशंस जो है वो इन्वॉल्व नहीं होंगे, अटैचमेंट नहीं होगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। ये गार्डेड एनर्जी है आपकी। नाइन ऑफ वॉन्ड्स जो है वो आपकी एनर्जी है, आप गार्डेड हो, आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे हो क्योंकि आपको मालूम है ये प्लेयर एनर्जी में रहा है, ये पर्सन बोलता कुछ है, करता कुछ है, या करती कुछ है, बोलती कुछ है, कुछ इस तरीके के जेंडर जो भी हो आपका, जिस भी सिचुएशन से आप रेजोनेट करें। और एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी यहाँ पे कि आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे हो, आपने अपने जो sensual चीज़ें हैं या सेक्सुअलिटी है उसको भी प्रोटेक्ट किया है। तो ऐसा आपको लगा होगा कि इस पर्सन की नीयत जो है वो आपके लिए साफ नहीं है, तो इस वजह से आपने इस पर्सन को छोड़ा है और इस टॉक्सिक पर्सन से दूर होके आप अपने आप को हील कर रहे हो। और ये पर्सन भी हील हो रहा है, फोर ऑफ सॉर्ड्स वाली एनर्जी है, लेकिन इस पर्सन को रात में नींद नहीं आती है, एंजाइटी रहती है, क्योंकि उसे मालूम है एक जो अंदर की आवाज़ होती है, गिल्ट होती है ना इंसान की, कि वो जो है उसे सोने नहीं देती है। तो इस तरीके की एनर्जी यहाँ पे नजर आ रही है। तो उनके क्या late night thoughts हैं आपके बारे में, चलिए देखते हैं कुछ sensual कार्ड्स। तो पहला आ रहा है सिक्स ऑफ सॉर्ड्स। ये पर्सन जो है वो आपके साथ मूवमेंट में आना चाहते हैं, आ, मतलब जो <clears throat> सिक्स ऑफ सॉर्ड्स जो है ट्रेडिशनल tarot में ऐसे देखा जाता है कि जो कॉन्फ्लिक्ट वाली सिचुएशन है उससे दूर जाना और एक शांति वाली जगह पर आना, जैसे कि तूफान से एक शांति में आना, तो इस तरीके की एनर्जी है। और ये पर्सन जो है वो आपके साथ मेकअप सेक्स करना चाहते हैं, कम्युनिकेट करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है द हर्मिट का कार्ड है, virgo एनर्जी है। इस पर्सन को काफ़ी कुछ लाइफ लेसन इस पर्सन ने सीखे हैं, जिस तरीके से उसने झूठ बोला, इंसल्ट की होगी या कुछ भी ऐसी चीज़ें करी हैं जो आपके साथ नहीं होनी चाहिए थी, आप डिजर्व ही नहीं करते उस तरीके का ट्रीटमेंट, उसके बावजूद इस पर्सन ने किया है। लेकिन अब इसको दुख है क्योंकि हो सकता है आप मूव ऑन हो चुके हो, आपकी जो रोमांटिक लाइफ है वो किसी और के साथ इन्वॉल्व हो चुकी है। अब ये भी हो सकता है आप रिलेशनशिप में हो, ये भी हो सकता है कि आप जो है फैमिली बना चुके हो, लेकिन इस पर्सन को इस चीज़ का दुख है और उसको लगता है ये कि उसने जो है आपको हाथों से खो दिया है। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ चैलिसेस की एनर्जी है। फोर ऑफ चैलिसेस की एनर्जी वही चीज़ दिखाती है कि जो आपकी कंजर्वेटिवनेस थी या जो आपकी काइंडनेस थी उसका इसने एडवांटेज लेने की कोशिश की है। तो इस चीज़ को वो पर्सन फिर से दोबारा लेकर आना चाहते हैं, और ऐसे नहीं कि किसी sensual वे में आना चाहते हैं, लेकिन वो आपके पास आना ज़रूर चाहते हैं, चाहे वो फ्रेंड के वे में आ जाए, चाहे वो म्यूचुअल फ्रेंड के वे में आ जाए, इस तरीके से आना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास सेवन ऑफ चैलिसेस। <clears throat> ये वही चीज़ है कि इल्यूजन है, कंफ्यूजन है इनके दिमाग में, इस पर्सन के दिमाग में, कैसे अप्रोच करूं, करूं तो करूं क्या, किस तरीके से मैं बातचीत करूं, या क्या ऐसी चीज़ करूं जिसकी वजह से आप उस पर्सन को छोड़कर आ जाओ। हालांकि ये होने वाला नहीं है क्योंकि जो ट्रीटमेंट आपको दिया गया है इस पर्सन की तरफ से, जो उन्होंने गलती करी है, तो उसका जो खामियाजा उन्हें भुगतना ही पड़ेगा एज ए कर्मा। तो कर्मा तो मिलने वाला ही है, लेकिन ये पर्सन जो है आपकी लाइफ में लेकर आना चाहता है। नेक्स्ट आ रहा है स्ट्रेंथ का कार्ड है, leo एनर्जी है। ये पर्सन चाहता है कि आप उसे पनिश करो, तो ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है। यहाँ पे जो late night thoughts हैं वो बार-बार उस चीज़ों को सोचते होंगे जो भी उन्होंने किया है आपके साथ। अब आपकी सिचुएशन है, आप जानते हो कि किसके साथ क्या किया है, कौन से शब्द कहे गए हैं, कितना झूठ बोला गया है, कितनी चीटिंग करी है, क्या-क्या किया है, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पे है और ये पर्सन बार-बार ये सोचते होंगे कि आप किसी और के साथ जो है इस समय नाइट टाइम में जो है किसी के साथ इंटीमेट हो रहे हो और किस तरीके से ये चीज़ है, और ये चीज़ इसको पेन दे रही है। तो यहाँ पे ये पर्सन जो है वो अंदर से बहुत ज़्यादा हर्टफुल है, ऊपर से नहीं दिखाएंगे, लेकिन इस पर्सन के late night thoughts इसी तरीके के हैं। हालांकि इसमें जो है फिजिकल चीज़ ज़्यादा नहीं आ रही है क्योंकि उसको ये सोचकर ही बुरा लग रहा है कि आप किसी और के हो, ठीक है। और हो सकता है काफ़ी चीज़ें चेंज हो गई हों, काफ़ी लंबा समय हो चुका है, लेकिन फिर भी जो है ये पर्सन, अ, हिम्मत करना चाहते हैं आपको अपनी लाइफ में लेकर आने की या फिर आपके साथ कोई बातचीत करने की, इस तरीके की इच्छा है। अब ये कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं वो तो समय ही बताएगा, लेकिन late night thoughts में इसी तरीके की चीज़ें चलती हैं। अब देख लेते हैं कुछ sensual चीज़ें कि जो वो सोचते हैं आपके बारे में कि आपके साथ वो करना चाहते हैं। तो पहला आ रहा है I want to know dirtiest fantasy. तो उनके मन में वही चीज़ एक तरीके से गिल्ट की तरीके से आ रही है कि मैंने जो है एक अच्छे इंसान को खो दिया है। नेक्स्ट आ रहा है missionary. His skin met her and like wax dripping down a candle she melted. तो उनको ये सोच कर ही बहुत बुरा लगता है कि आप किसी और के साथ हो। नेक्स्ट आ रहा है mouse trap. You make the you make me think the nastiest thoughts. तो उनके जो thoughts हैं वो नेस्टिएस्ट अभी भी हैं कि आप किसी के साथ क्या कर रहे हो या मेरे साथ होते तो क्या क्या करते, इस तरीके के thoughts हैं। नेक्स्ट आ रहा है role play. You are my lovely girl. I know they say there is a lot of fish in the sea but you are my Nemo. तो वही चीज़ आ गई है जो मैंने पहले कहा था कि लोग इनको कहते भी होंगे जो जान पहचान के होंगे कि बहुत सारी फिशेज हैं, जैसे कि हालांकि किसी इंसान को जो है ऐसे, अ, कंपेयर नहीं करा जा सकता, लेकिन एक कहावत की तरीके से कि बहुत सारी समुद्र में मछलियां हैं, किसी और को पकड़ लो, तो वो ये कह रहे हैं कि आप जो है इनकी नीमो हो। नेक्स्ट आ रहा है loyalty, orgasm, that's all she wants, and food, don't forget the food.
You smell pretty good down there. अगर आप इनके साथ इंटीमेट हुए हो, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, ज़्यादातर केसेस में नहीं होगा, तो ये पर्सन जो है इस तरीके की फैंटेसी भी रखते हैं आपके लिए। नेक्स्ट आ रहा है I want to score more with you tonight, I promise to always be by your side और अंडर यू और ऑन टॉप। तो उनकी इच्छाएँ जो हैं वो इसी तरीके की हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप इस पर्सन के पास जाना चाहते हो। नेक्स्ट आ रहा है I will be good, I will be a good girl for you, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है you are so skilled that you could teach lessons in sex. Next आ रहा है well we all deserve morning sex and pancakes. तो उनको जो है मॉर्निंग सेक्स करने की इच्छा है आपके साथ और एक फैमिली को क्रिएट करने की आपके साथ वो एज्यूम करते हैं कि फैमिली, ये पर्सन अकेला है, अकेलापन महसूस कर रहा है वो रात में, ठीक है। तो उस तरीके की एनर्जी, और ज़रूरी नहीं कि ये सिंगल ही हो, अगर इसने किसी और से शादी भी कर ली है या फिर अगर किसी और के साथ जो है रिलेशनशिप में भी है तब भी ये अकेलापन महसूस कर रहा है। नेक्स्ट आ रहा है touch me without using your hands. तो इसी तरीके के फैंटेसीज हैं जो कि हो सकता है ये पर्सन अपने आप को, अ, प्लेजर भी करते हों आपके नाम से। नेक्स्ट आ रहा है I want to show you booty, okay. Next आ रहा है making you horny, making you smile are my two favourite things. Next आ रहा है I love when you ask me if I want to come again, erotic foreplay. Next आ रहा है can I be your personal sexual trainer and promise we'll burn calories. तो इस पर्सन के मन में जो है आपसे माफ़ी मांगने की इच्छा है, लेकिन फिर भी जो है वो मेकअप सेक्स करने की इच्छा है। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पर पहला चार्म आया है, एक प्रिंसेस का क्राउन आया है। वो अपनी गलती पे पछता रहे हैं कि आपको किस तरीके से गलत तरीके से उन्होंने ट्रीट किया है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे प्लैनेट आया है, तो वो उस टाइम को वापस लेकर आना चाहते हैं और सही जो अपनी मिस्टेक्स हैं उसको सही करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है रैबिट आया है, तो इस पर्सन के मन में आपके लिए इंटीमेट thoughts हैं पूरी तरीके से। अगर आप इनके साथ इंटीमेट हुए हो तो वो बार-बार उस चीज़ को रीप्ले करते हैं। और लास्ट आ रहा है एंजल का फेदर आया है, तो एंजल का फेदर जो है प्रोटेक्शन को दिखाता है। इस पर्सन में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हुए हैं जब से आपका ब्रेकअप या सेपरेशन हुआ है, चाहे ये डिवोर्स भी हो सकता है। तो इस पर्सन ने जो है एक, अ, कर्मा क्या होता है या एनर्जीज क्या होती है या अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि ये पर्सन बहुत ज़्यादा प्राइडफुल पर्सन होंगे। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी रीडिंग। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, readings और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Pile number two, अगर आपने ट्रिपल टू को चूज़ किया है या फिर आपका ज़ोडिएक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं किस तरीके के late nights thoughts हैं आपके पर्सन के। वर्स का कार्ड आया है, इस पर्सन के मन में आपके लिए रोमांटिक feelings हैं, जेमिनाई एनर्जी है, डुअलिटी है।
नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ सॉर्ड्स। तो ये पर्सन जो है मेंटल प्रिजन में है, कहीं ना कहीं अपने आप को आपसे कम समझते होंगे या सेल्फ एस्टीम इश्यूज हैं। नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है, तो आपके साथ फैमिली क्रिएट करना चाहते हैं, लेकिन हो सकता है फाइनेंशियल कंस्ट्रेन हो आप दोनों के बीच में। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट की एनर्जी आई है, cancer, सन, मून और राइजिंग हो सकता है। और नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास जजमेंट का कार्ड आया है, scorpio एनर्जी है। तो पहले मैं आपको जनरल एनर्जी बता देती हूँ, जनरल मैसेजेस दे देती हूँ, उसके बाद sensual कार्ड्स और sensual मैसेजेस भी देखेंगे। तो ये पर्सन जो है आपके लवर भी हो सकते हैं जिनके साथ आपका रिलेशनशिप है इस समय प्रेजेंट सिचुएशन में। अगर आप सिंगल हैं तो इस पर्सन को आप पे क्रश है, या फिर आपकी सराउंडिंग में ये पर्सन रहते हैं, कहीं पे भी हो, चाहे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी हो, नेबरहुड हो मतलब पड़ोसी हो, या आसपास के दूर आ, मतलब गली हो, जहाँ पे भी आप रहते हो, या सोसाइटी हो, दूसरा ब्लॉक हो, ऐसे, ठीक है। तो वो चीज़ जो है ये पर्सन आपको पसंद करते हैं। इस पर्सन ने आपसे कहा नहीं है अभी तक कि आ, ये आपको पसंद करते हैं, लेकिन उनके मन में ऐसी इच्छाएं हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। एट ऑफ सॉर्ड्स जो है वो इस तरीके की एनर्जी है कि ये मेंटल प्रिजन में है, अपने आप को बार बार ये सोचते होंगे कि आपके लायक वो हैं या नहीं, क्योंकि हो सकता है जैसे मैंने पहले भी कहा कि फाइनेंशियल सिचुएशन जो है <clears throat> वो बहुत ज़्यादा फ़र्क है आप दोनों में। आप रिच हो सकते हो, ये पुअर हो सकते हैं, या मीडियम वर्ग के हो सकते हैं, या वो मीडियम वर्ग वो रिच हैं और आप जो है थोड़े मीडियम उससे हो, ठीक है, मिडिल क्लास हो, तो हो सकता है। तो इस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है। एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी कि ये पर्सन आपके साथ स्टेबिलिटी में तो आना चाहते हैं, लेकिन इनके जो अपने ही thoughts हैं, जो वो बार बार ओवर थिंक करके सोचते रहते हैं कि पता नहीं आप हर्ट कर दोगे, पता नहीं आप रिजेक्ट कर दो, मैं अप्रोच करूंगा तो मेरी इंसल्ट ना हो जाए, कुछ इस तरीके से, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, जो भी आपका जेंडर हो आप उससे रेजोनेट कीजिएगा। तो वो चीज़ जो है इनके दिमाग में बार बार चलती रहती होगी। नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है। ये पर्सन के मन में आपके लिए इस तरीके की इच्छाएं हैं कि वो आपसे फैमिली क्रिएट करना चाहते हैं, <clears throat> आपकी ज़िंदगी में इन्वेस्टमेंट लेकर आना चाहते हैं, पैसे से भी और इमोशनली भी। तो दोनों चीज़ें यहाँ पे मुझे दिख रही हैं। एक चीज़ और कहना चाहूँगी, ये पर्सन दिमाग से तेज़ हैं, क्राउन चक्रा मुझे यहाँ पे दिख रहा है, तो दिमाग से काफ़ी ज़्यादा शार्प पर्सन है। लेकिन जैसे कई बारी परिस्थितियाँ होती हैं, या ये कह सकते हैं कि सर्कमस्टांसेस ऐसे होते हैं कि इंसान समझ नहीं पाता कि अप्रोच करूं ना करूं, हिम्मत करूं ना करूं, पता नहीं क्या होगा उसके आगे। तो वही सिचुएशन जो है इस पर्सन की है। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट की एनर्जी आ रही है, तो ये पर्सन आपके पास दौड़कर आना चाहते हैं और उन्हें रियलाइजेशन भी है कि आप इनके लिए इम्पॉर्टेंट हो।
आप सिग्निफिकेंट हो, आप काफ़ी ज़्यादा जो है इस पर्सन के लिए इंपॉर्टेंस रखते हो, लेकिन उसके बावजूद जो उनकी मेंटल प्रिजन है वो आपके पास अप्रोच नहीं कर पाते हैं। तो इसीलिए वो उनके late night thoughts अब देखते हैं कि वो आपसे क्या कहना चाहते हैं या क्या करना चाहते हैं या किस तरीके के thoughts उनके हैं। अब देखते हैं sensual कार्ड्स। तो पहला आ रहा है ten of chalices. Ten of cups की एनर्जी है। ये पर्सन आपके साथ फैमिली क्रिएट करना चाहते हैं। जहाँ पे भी आपको देखते हैं खुशी महसूस होती है, आपकी प्रेजेंस में ये पर्सन खुश होता है और एनर्जीज जो है आप दोनों की वो काफ़ी ज़्यादा फ्रिक्वेंसी में होंगी। यहाँ पे मुझे पोमेग्रेनेट भी दिख रहे हैं, अनार दिख रहे हैं, तो फर्टिलिटी के बारे में ये सोचते हैं। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी आ रही है। फोर ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी जो है हीलिंग एनर्जी को दिखाती है, रेस्ट एंड रिजुविनेशन, कि उन्हें लगता है कि कुछ समय और दे देते हैं, टाइम ले लेता हूँ, उसके बाद जो है मैं अप्रोच करना चाहूँगा। कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, लेकिन एट ऑफ सॉर्ड्स वाली एनर्जी जो है उन्हें रोक लेती है। यहाँ पे उनकी इच्छाएं जो है फैंटेसी में वो ओरल सेक्स करने की भी है। नेक्स्ट आ रहा है टेम्परेंस का कार्ड आया है, sagittarius एनर्जी है। अ, ये पर्सन जो है उनके मन में इस तरीके की एनर्जी है कि आपके साथ वो एक सही बैलेंस में ज़िंदगी के आ पाएंगे। उन्हें ऐसा लगता है कि सब कुछ हो पाएगा, इमोशनल फुलफिलमेंट भी मिल पाएगी उन्हें, पैसा भी वो कमा पाएंगे, सही तरीके से आपको अप्रोच भी कर पाएंगे, फैमिली क्रिएशन भी कर पाएंगे और एक ठीक ठाक लाइफ भी जी पाएंगे। तो इस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है और आपके साथ वो पीसफुलनेस को महसूस करना चाहते हैं। आपके लॉन्ग हेयर होंगे अगर तो वो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है, और अगर आपके शॉर्ट हेयर भी हैं तब भी आपके हेयर वो बहुत ज़्यादा पसंद करते होंगे, आपके हेयर की स्मेल को वो बहुत ज़्यादा पसंद करते होंगे, या फिर शैम्पू या कंडीशनर जो भी आप लगाते हो या परफ्यूम, तो इस तरीके की स्मेल को वो पसंद करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ चैलिसेस है। तो late night thoughts में जो है उनकी इच्छा है कि वो जो है ऐसे एज्यूम करते हैं कि वो जो है आपको प्रपोज करने वाले हैं या आपको अप्रोच कर रहे हैं, ठीक है, love ऑफर दे रहे हैं और आप जो है आ, कहीं ना कहीं शावर ले रही हैं और वहाँ पर जो है आप एक टावल जो है बांध कर आ जाते हो या इस तरीके की सिचुएशन है, तो आप घर के बाहर ही खड़े हो, तो ऐसी सिचुएशन जो है वो अपने आप फैंटेसाइज करते हैं। सच नहीं है, सच <laughs> बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन फैंटेसाइजेशन में ऐसी चीज़ है कि आपको जो है वो इस तरीके से चीज़ों को, जो एक सपना देखना होता है ना, खुली आंखों का सपना, वो चीज़ है यहाँ पर। नेक्स्ट आ रहा है सन का कार्ड आया है, leo एनर्जी है। तो इस पर्सन के मन में आपके साथ मॉर्निंग सेक्स करने की इच्छाएं हैं, कडलिंग करने की इच्छाएं हैं, love, love बाइट, love, आज मैं बोल ही नहीं पा रही हूँ <clears throat> सॉरी, जो है लिप बाइटिंग करना पसंद है इस पर्सन को। आपके जो बड़े लंबे बाल हैं, जो ज़्यादातर जो हैं अगर फीमेल्स हैं तो उनके लंबे बाल होंगे, वो जो है उस पर्सन को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, उनको अट्रैक्शन आपके लंबे बालों से होता है, ठीक है। और अगर आप कहेंगे कि मेरे तो छोटे ही बाल हैं तो कोई बात नहीं, जितनी भी लेंथ हो, लेकिन उसके बावजूद हेयर से जो है उनको एक अपना ही लगाव है।
एक्चुअली अगर देखा जाए तो हेयर का मतलब अगर हेल्दी हेयर है तो वो जो है एक तरीके से रिप्रोडक्शन या फर्टिलिटी को जो है अच्छी तरीके से दिखाता है कि इस पर्सन के पास ये एबिलिटी है कि वो एक बेबी को कैरी कर सकता है और या कर सकती है और उससे जो है उसके जेनेटिक्स जो है अच्छे होंगे। तो इस वजह से भी वो अट्रैक्शन महसूस करते होंगे। वो सुबह के समय मतलब रात के समय आपको सोचते हुए सो जाते होंगे और सुबह के समय भी जो है आपको अपने दिमाग में लेकर घूमते हैं। तो आप इनके दिमाग में हर समय चौबीसों घंटे चलते होंगे। तो चलिए देखते हैं कुछ sensual thoughts उनके या messages. I want to kiss you until you say leave me. Okay, let's make a dirty movie together. Making me feel like you are wanting me badly is the most sexiest feeling. तो उनको ऐसा लगता है कि अगर आप ये फील करवा पाओ उन्हें तो इस तरीके से वो भी महसूस कर पाएंगे। नेक्स्ट आ रहा है स्टैंडिंग ओवेशन, तो स्टैंडिंग ओवेशन देना चाहते हैं आपको। नेक्स्ट आ रहा है I am not wearing inner wear today, let's make pleasure. Pinball wizard, do me a favour and get in my bed and cuddle me all night. तो उनकी इच्छाएं जो हैं वो आपके साथ कडलिंग करने की है। नेक्स्ट आ रहा है my tongue can do a better job of teasing you than my words can. Go for a quickie. Men need to be feel loved but women need to be feel wanted. Next देख लेते हैं। I want you in the worst way, your taste, scent, feel of your skin next to mine. I want it all tonight. Real men love curvy women. तो उनको ऐसा लगता है आप कर्वेशियस अगर हो तो उनको बहुत ज़्यादा पसंद है। नेक्स्ट आ रहा है there something about you, something so wonderfully wicked and sexy, mentioning your name arouses me. You are mine, I am going to bite you. यहाँ पे बाइटिंग वाली एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है skinny girls look good in clothes, curvy girls look good in naked. Yes I have a dirty mind but loyal soul. तो वो लॉयल सोल वाले पर्सन है लेकिन उनके माइंड में ये सब चीज़ें चलती हैं। नेक्स्ट आ रहा है लोटस पोजीशन, तो वो जो है आपको फैंटेसाइज करते हैं। It's been a long day, I need one of those hugs that turns into sex. You scream for ice cream, I scream for your melted cream. Next आ रहा है डीप स्लो जेंटल love. तो उनके मन में आपके लिए इस तरीके की फीलिंग है। एक लास्ट देख लेते हैं। The first time you touched me I knew I was born to be yours. तो हो सकता है आपने कभी टच किया हो उन्हें, ऐसे ना भी किया हो, सिंपल टच हो, लेकिन उनको जो है अराउजल महसूस हुआ होगा। तो देख लेते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स।
तो यहाँ पर एक हार्ट आया है जो कि लॉक्ड है, तो इस पर्सन के इच्छाएं हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा था कि आपके पास आने की इच्छा है लेकिन हिम्मत नहीं पड़ रही है। नेक्स्ट आ रहा है डॉग आया है, लॉयल पर्सन है ये। नेक्स्ट आ रहा है डॉल्फिन का कपल आया है। डॉल्फिन का कपल जो है फ्रेंडशिप को भी दिखाता है, एक कोजीनेस को दिखाता है। तो इस तरीके की एनर्जी यहाँ पे आ रही है कि आप दोनों फ्रेंड्स भी हो सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है स्वान आई है, तो ये पर्सन बहुत ज़्यादा लॉयल है आपके लिए और बहुत ज़्यादा सीरियस भी हैं। नेक्स्ट आ रहा है ट्री ऑफ लाइफ है, वही चीज़ है कि फैमिली ओरिएंटेशन है, फैमिली बनाने की इच्छा है। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी रीडिंग। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, readings और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.